Hello friends, welcome back to our YouTube channel Ultimate Platform. Friends, आज की इस video में हम function कीज़ के बारे में पढ़ेंगे। function कीज़ क्या होती है और उसका बेसिक यूज़ क्या है। तो फ्रेंड्स, पहले हम जानते हैं function कीज़ क्या होती है। फ्रेंड्स, function कीज़ जो है वो Computer की ऐसी कीज़ होती हैं जिसके लिए फंक्शन बनाए जाते हैं और फंक्शन प्रोग्रामिंग में बनाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आपके मन में क्वेश्चन आते हैं प्रोग्रामिंग क्या है। तो फ्रेंड्स, ये एक कोडिंग होती है, इसके लिए हम एक सेपरेट video बनाएंगे, उसमें हम आपकी, आपको इस बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे। फिलहाल हम अपनी इस video के तरफ बढ़ते हैं। तो फर्स्ट हमारा है कि एफ वन की। एफ वन की जो है वो, अ, फॉर हेल्प, it's mean कि आप, अगर आपको किसी, अ, किसी चीज़ की इंफॉर्मेशन चाहिए, कोई हेल्प चाहिए, तो आप जो है एफ वन प्रेस करते हैं और आपके सामने एक विंडो जो है वो, अ, ओपन हो जाती है। ओके, फर्स्ट हम पढ़, अ, स-, अ, की है हमारी एफ टू। इसमें जो है फॉर रीनेम, अगर आपने कोई फाइल बनाई है और आपने उसे कोई नेम दिया है और अब आप चाहते हैं कि आप उसे दूसरे नेम से रीनेम करना चाहते हैं, then आप एफ टू प्रेस करें और आप उसे रीनेम कर सकते हैं। थर्ड वन हमारा है एफ थ्री की, वो जो है फॉर सर्च फाइल। आपने किसी ड्राइव में या डेस्कटॉप पे या फिर डॉक्यूमेंट में आपने कोई फाइल, बहुत सारी फाइल आपकी सेव है और उस, अ, पूरे फाइल्स में से पर्टिकुलर आपको अगर एक फ़ाइल को सर्च करना है, then आप एफ थ्री प्रेस करेंगे और आप अपनी जो भी, अ, फाइल को सर्च करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, then हमारा एफ फोर कीज़, ठीक है, फंक्शन हमारा F four keys alt plus F four. जब आप ये प्रेस करते हैं तो आपके स-, अ, जो है आपका जो विंडो है वो क्लोज हो जाता है। ओके, नेक्स्ट फंक्शन की की तरफ बढ़ते हैं एफ फाइव। फ्रेंड्स, ये बेसिकली जो कॉमन यूज़ होता है उसका यूज़ है रिफ्रेश। ठीक है, हम अपने Computer को रिफ्रेश करना चाहते हैं तो हम एफ फाइव जो है प्रेस करते हैं तो हमारा Computer रिफ्रेश होता है। इसके अलावा इसके और भी यूजेस हैं, जानते हैं। Play slides in power point, आपने पावर पॉइंट पे कोई प्रेजेंटेशन, कोई स्लाइड बना रखी है तो फिर आप एफ फाइव प्रेस करें तो आपकी स्लाइड जो है वन बाय वन, अ, शो होंगी। एंड इससे, अ, नेक्स्ट है, अ, फाइंड एंड रिप्लेस। अगर आप कोई चीज़, अ, फाइंड करना चाहते हैं, रिप्लेस करना चाहते हैं तो आप एफ फाइव प्रेस करिए, आपके सामने एक विंडो ओपन होगी एंड then आप वहाँ से फाइंड या रिप्लेस कोई भी वर्ड को कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट फंक्शन, फंक्शन की हमारा एफ सिक्स। एफ सिक्स क्या काम करता है, हाईलाइट यू आर एल और एड्रेस बार। अगर आपने कोई टैब ओपन किया है और आप उस यू आर एल पे जाना चाहते हैं तो आप एफ सिक्स को प्रेस कीजिए, वहाँ पे ऑटोमेटिक स्टेप पे, अ, जो आपका एड्रेस बार या फिर जो यू आर एल है वो क्या है, हाईलाइट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट वन हमारा फंक्शन की है F seven. F seven commonly काम करता है check grammar spelling. Okay friends, अगर आपने कुछ लिखा है, कोई पैराग्राफ लिखा है और वहाँ पे आपने कोई ग्रामर मिस्टेक कर रखी है या फिर आप उसे करेक्ट करना चाहते हैं तो आप जो है एफ सेवन प्रेस करेंगे और फिर आप वहाँ से अपनी ग्रामर स्पेलिंग को करेक्ट कर सकते हैं।
फिर हमारा फंक्शन की है F eight. F eight basically काम करता है ओपन सेफ मोड। अब जब आप एफ एट प्रेस करते हैं तो आप ओपन सेफ मोड आपका ओपन हो जाता है और ये जो है बेसिकली आपके Computer को वायरस से प्रोटेक्ट करता है। एंड सेकंड थिंग इसका ये बेनिफिट है कि अगर आपकी कोई फाइल डिलीट हो गई है तो आप उसको दोबारा कंटिन्यू कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट फंक्शन की हमारा F nine for sending email, ठीक है। आप कोई ईमेल सेंड करना चाहते हैं तो आप एफ नाइन प्रेस करें, वहाँ से आप अपना ईमेल सेंड कर सकते हैं। और दूसरा इसका यूज़ है refresh word document. Next function की है हमारा एफ टेन। एफ टेन का बेसिकली, बेसिकली काम है हाईलाइट या एक्टिव मेन्यू बार। आपने फ्रेंड्स देखा होगा एम एस वर्ड में, पावर पॉइंट में या फिर, अ, नोट, अ, नोटपैड में वहाँ पे मेन्यू बार्स होते हैं। अगर आप उन्हें हाईलाइट करना चाहते हैं या एक्टिव करना, करना चाहते हैं तो आप एफ टेन प्रेस कर दीजिए, अ, ऑटोमेटिक जो है वो जितने भी मेन्यू बार्स हैं वो सारे हाईलाइट हो जाएंगे। नेक्स्ट हमारा फंक्शन की है एफ इलेवन। अगर आप control plus F eleven press करते हैं तो आप एक न्यू मैक्रो को ऐड करते हैं। फ्रेंड्स मैक्रो क्या होता है, जब आप एम एस, एम एस वर्ड या फिर पावर पॉइंट या, अ, किसी भी दूसरे माइक्रोसॉफ्ट में आप सेम फार्मूला, सेम ग्रामर या फिर सेम वर्ड को आप यूज़ करते हो, रिपीट करते हो, तो आप उसको क्या करते हो, सेव कर लेते हो, ठीक है। यही हमारा मैक्रो होता है। इसका एक और यूज़ हम जानते हैं फुल स्क्रीन, ओके। जैसे, अ, जैसा आप अपने, अ, Computer में जूम चलाते हो तो अगर आप एफ इलेवन प्रेस करते हो तो वो ऑटोमेटिक जो है वो फुल स्क्रीन में क-, आ जाती है। लास्ट हमारा फंक्शन की है एफ ट्वेल्व। एफ ट्वेल्व का यूज़ होता है सेव एज। जैसे आप एम एस वर्ड में या फिर पावर पॉइंट में किसी भी माइक्रोसॉफ्ट में जाते हैं और आप उसे सेव एज, एक तो, अ, होता है कि आप शॉर्टकट कीज से कर लो, एक आप विंडो से भी कर सकते हो, ऑप्शन में आता है, बट आप एफ ट्वेल्व को प्रेस करके भी आप किसी भी फाइल को सेव एज से सेव कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे कुछ फंक्शन कीज़। होप कि आप लोगों को ये सारे अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी आप लोगों को कोई डाउट है या फिर कोई कंफ्यूजन है देन आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको इस जो भी आपको डाउट्स हैं उसको हम ज़रूर क्लियर करेंगे। इस वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए आप लोग का धन्यवाद। Thank you and please keep watching our videos. Thank you.